Hello friends, now the new topic is the liver function test. So the liver function test में सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो न्यूमोनिक है वो क्या है। वो न्यूमोनिक ये है कि जैसे Liver Function Test में बहुत सारे टेस्ट होते हैं, तो इनको याद रखने के लिए ए से हम याद रखेंगे कि ए से हम एल्बिन एल्ब्यूमिन लेवल देखते हैं, फिर ए से हम एजी रेशियो देखते हैं, ए से हम अमोनिया का लेवल देखते हैं, और ए से हम जो है अल्फ़ा वन एंटी ट्रिप्सिन का लेवल देखते हैं। ओके, तो बी की बात करें, बी से हम बिलिरुबिन देख सकते हैं। बिलिरुबिन जो होता है टोटल बिलिरुबिन देखते हैं, डायरेक्ट बिलिरुबिन देखते हैं, इनडायरेक्ट बिलिरुबिन देखते हैं। बी से बाइल पिगमेंट देखते हैं और बी से बाइल साल्ट देखते हैं। सी की बात करें तो सी से कोलेस्ट्रॉल का लेवल देखते हैं, सी से कोएगुलेशन टाइम देखते हैं जिसमें प्रोथ्रोम्बिन टाइम आता है और सेरुलोप्लाज्मिन का टेस्ट आता है। फिर डी से हम ब्रोमोसल्फथेलिन डाई, एक्चुअल में डी फॉर डाई है ये, तो जो डाई यूज़ करते हैं वो है ब्रोमोसल्फथेलिन डाई। इसके बाद जो ई है, ई में हम एंजाइम मार्कर्स देखेंगे, जैसे एंजाइम मार्कर्स जो हैं हिपेटिक फंक्शन चेक करने के लिए जो यूज़ होते हैं वो है A L T, A S T, उसके बाद L D H four and five, इसके बाद टू इंडिकेट ऑब्स्ट्रक्शन, तो ये हिपेटिक फंक्शन था। और अगर जो बाइल में अगर ऑब्स्ट्रक्शन आता है बाइल डक्ट में, तो इसके लिए A L P, then G G T और फाइव न्यूक्लियोटाइडेज है ना, इनको चेक करते हैं। इसके बाद एफ से हम देखेंगे सीरम फेरेटिन लेवल, एफ यानी फेरेटिन लेवल, डबल आर आएगा फेरेटिन लेवल, तो सीरम फेरेटिन लेवल। इसके बाद अल्फ़ा फेटोप्रोटीन, इसको हम ए एफ पी भी कहते हैं, तो एफ से हम फेरेटिन लेवल और फेटोप्रोटीन देखेंगे। जी से हम ग्लोबुलिन देखेंगे और एक होता है गैलेक्टोज टॉलरेंस टेस्ट, इसको हम देखेंगे। एच फॉर होता है हिप्यूरिक एसिड एक्सक्रीशन टेस्ट और एक होता है हिपेटोग्लोबिन टेस्ट। फिर इसके बाद एच से ही हम जो हेपेटाइटिस एंटीजन है इसका डिटेक्शन करेंगे और आई से हम देखेंगे इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट। तो अब इसमें हम वन बाय वन एक एक करके सारे टेस्ट को डिस्कस करते हैं।
तो जो सीरम एल्ब्यूमिन है ये केवल और केवल लीवर से सिंथेसाइज होता है। इसका जो हाफ लाइफ है सीरम एल्ब्यूमिन का वो 20 टू 25 डेज होता है और ये गुड मार्कर है for detection of chronic liver damage. साथ में इसका जो कंसंट्रेशन है सीरम में वो होता है 3.5 से 5 ग्राम पर डेसीलीटर। और जब भी लीवर में डैमेज होगा तो सिंथेसिस नहीं हो पाएगा एल्ब्यूमिन का, इसलिए एल्ब्यूमिन कंसंट्रेशन सीरम में डिक्रीज हो जाएगा। तो it is indicated for in case of chronic liver damage. तो क्रोनिक लीवर डैमेज की कंडीशन में ही इसको हम देखते हैं। अगर एल्ब्यूमिन कंसंट्रेशन डाउन होता है तो जो एजी रेशियो है वो भी डाउन हो जाएगा और इसका डिटेक्शन हम इलेक्ट्रोफोरेसिस से करेंगे। ओके, तो ये था एल्ब्यूमिन। एल्ब्यूमिन के बाद हम आते हैं second is the AG ratio. Normally जो एजी रेशियो होता है वो 1.5 से 2 लेकर के इस टू वन होता है, यानी कि 1.5 या 2 तक इस टू वन होता है। तो कभी-कभी जब एल्ब्यूमिन प्रोडक्शन नहीं हो पाता तब ये एजी रेशियो रिवर्स हो जाता है। ऐसा दो कंडीशन में हो सकता है कि अगर रीनल डैमेज हुआ है तो रीनल डैमेज में चूँकि एल्ब्यूमिन बहुत लाइटर वेट का होता है इसलिए बहुत ज़्यादा यूरिन में एल्ब्यूमिन जाता है और एल्ब्यूमिन का कंसंट्रेशन कम हो जाता है, तो रीनल डैमेज भी चेक कर सकते हैं। दूसरा, लीवर डैमेज होने के कारण एल्ब्यूमिन नहीं बनता, तो इसके कारण हम रीनल डैमेज और लीवर डैमेज चेक कर सकते हैं। अब नेक्स्ट आता है अमोनिया। अमोनिया तब कंसंट्रेशन ज़्यादा बढ़ता है जब हिपैटिक इंसेफेलोपैथी की कंडीशन होती है, तो और दूसरा जब भी यूरिया साइकिल में डिसऑर्डर होता है और सिरोसिस ऑफ the liver होता है। इसके बाद में ए फॉर आ गया अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन। तो अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन जो है इसमें ये तब अफेक्टेड होता है जब क्रोनिक सिरोसिस होती है लीवर में। तो इसमें अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन का जो यूज़ है वो ये है कि ये एम्फाइसीमा नहीं होने देता लंग्स में, लेकिन जब भी इसकी कमी होगी अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन की तो लंग्स में एम्फाइसीमा होगा। और क्योंकि जो मैक्रोफेजेस होते हैं लंग्स में वो इलास्टेस प्रोड्यूस करते हैं, तो ये एंटीट्रिप्सिन एंटी मतलब ये होता है प्रोटीएज इनहिबिटर, और डिफरेंट टाइप की जो प्रोटीएज है उसको इनहिबिट करता है, तो इलास्टेज वगैरह इसका भी इनहिबिशन करता है। पर अगर इसकी कमी हो जाती है तो फॉर एग्जांपल लंग्स में इलास्टेज जो है प्रोड्यूस होता है बाय the macrophages, तो ऐसी कंडीशन में लंग्स में एम्फाइसीमा हो जाता है।
ओके, अब हम आते हैं, ए हमारा ख़त्म हो गया, अब हम आते हैं बी पर। बी पर आते हैं, फर्स्ट है बिलिरुबिन लेवल। बिलिरुबिन लेवल जो होता है वो जॉन्डिस के केस में बढ़ जाता है। तो जॉन्डिस तीन टाइप की होती है, pre hepatic jaundice, hepatic jaundice और post hepatic jaundice. Pre hepatic jaundice को हम हीमोलाइटिक जॉन्डिस भी कहते हैं क्योंकि इसमें हीमोलिसिस होता है। हिपेटिक जॉन्डिस को हम हिपेटिक जॉन्डिस ही कहेंगे क्योंकि ये आ, इसमें हिपेटिक यानी लीवर इन्वॉल्वमेंट होता है। पोस्ट हिपेटिक जॉन्डिस को ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस भी कहते हैं। ज़्यादा करके ये बाइल डक्ट ऑक्लूजन से होने वाला हेपेटाइटिस होता है। नॉर्मली जो बिलिरुबिन कंसंट्रेशन है वो टोटल कंसंट्रेशन 1.2 मिलीग्राम पर डेसीलीटर सीरम में होता है। कॉन्जुगेटेड जो कि एक डायरेक्ट बिलिरुबिन है, ये कंसंट्रेशन 0.2 से 0.4 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है। इनडायरेक्ट यानी अनकॉन्जुगेटेड 0.2 से 0.6 मिलीग्राम पर डेसीलीटर होता है। नॉर्मल प्रोसीजर ये है कि जब इरिथ्रोसाइट का लाइफ स्पान 120 दिन है और इसका जब ब्रेकडाउन होता है तब ब्लड में अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन रिलीज होता है, है ना, due to destruction of RBC. तो जो हीम और ग्लोबिन पोर्शन है वो बाद में कन्वर्ट होता है बिलिरुबिन में। बिलिरुबिन बाद में एल्ब्यूमिन के साथ बाइंड होता है। एल्ब्यूमिन के साथ बाइंड होने पर लीवर उसका कॉन्जुगेशन करता है और ये कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन लीवर के साथ में जो लीवर में बाइल डक्ट है उसमें इसका ग्लूकुरोनेशन होता है। तो ग्लूकुरोनेशन होने पर लीवर में कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन ग्लूकुरोनेटेड हो जाता है जो कि बाइल से वापस से इंटेस्टाइन में जाता है। इंटेस्टाइन में ये कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन यूरोबिलिनोजन में कन्वर्ट होता है। यूरोबिलिनोजन यूरोबिलिन में कन्वर्ट होता है। यूरोबिलिन जब फीसिस में निकलता है तो स्टर्कोबिलिन का जो इसमें केमिकल है उसके कारण फीसिस का कलर येलो हो जाता है। यही यूरोबिलिन इंटेस्टाइन से जब एब्जॉर्ब होता है तब किडनी में जाता है और यूरिन में फिल्टर होके बाहर निकलता है। तो अगर अनकॉन्जुगेटेड ब्लड में रहेगा और हिपेटिक डैमेज होगा तो हिपेटिक डैमेज होने से जो कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन है वो उसका ग्लूकुरोनेशन नहीं होगा, यानी कि ये कॉन्जुगेशन ही जो है लीवर में नहीं होगा। इसीलिए प्री हिपेटिक जॉन्डिस की अगर हम बात करें तो प्री हिपेटिक जॉन्डिस में अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन रिलीज होता है।
इस या फिर इसका कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। हिपेटिक जॉन्डिस में आ, कुछ पार्ट अनकॉन्जुगेटेड और कुछ पार्ट कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का डिटेक्ट होता है। पोस्ट हिपेटिक जब हम बात करते हैं तो पोस्ट हिपेटिक में ऑलवेज कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का कंसंट्रेशन सीरम में ज़्यादा होता है। तो जो प्री हिपेटिक जॉन्डिस है इसको हम हीमोलाइटिक जॉन्डिस कहते हैं और सीरम में चूँकि अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन ज़्यादा रहेगा तो unconjugated bilirubin increased urinary excretion में यूरोबिलिनोजन में बाहर एक्सक्रीट आउट होगा, तो यूरिन यूरिन में अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन मिलेगा। ऑब्स्ट्रक्टिव यानी कि पोस्ट हेपेटिक जॉन्डिस की बात करें तो इसमें कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा और जो ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस है इस कंडीशन में जो बाइल कैनालिकुलाई है उसमें नॉर्मली एल्कलाइन फॉस्फेटेज होता है, तो बाइल कैनालिकुलाई का रिगर्जिटेशन होगा, उसका रप्चर होगा, तो एल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम ज़्यादा बनेगा। इसके अलावा एल्कलाइन ट्रांसएमिनेस और एस्पार्टेट ट्रांसएमिनेस का कंसंट्रेशन भी बढ़ता है। अगर हम केवल हेपेटिक जॉन्डिस की बात करें तो इसमें अनकॉन्जुगेटेड और कॉन्जुगेटेड दोनों टाइप का बिलिरुबिन मिलेगा और इस समय एएलटी और एसटी का कंसंट्रेशन बढ़ेगा। लेकिन एएलटी का कंसंट्रेशन बढ़ना एक सिग्निफिकेंट कंसंट्रेशन है। यहाँ पर एएसटी का कंसंट्रेशन अगर बढ़ता है तो वो सिग्निफिकेंट नहीं है। तो बिलिरुबिन कंसंट्रेशन का जॉन्डिस में डिटेक्शन किया जाता है with the help of Van den Bergh reaction. यहाँ पर आप देखेंगे वी बी स्मॉल है, डी बी स्मॉल है, लेकिन बी कैपिटल है, तो इसको ऐसे ही लिखना है। ओके, अब इसमें जो मैकेनिज्म ऑफ वांडेनबर्ग रिएक्शन है वो ये है, और जो बेसिक प्रिंसिपल है वो ये है कि डाइएजोटाइज्ड सल्फानिलिक एसिड का मिक्सचर जो होता है उसको बिलिरुबिन से रिएक्ट करवाया जाता है, तो ये पर्पल कलर देता है। पर्पल कलर क्यों बनता है? क्योंकि डाई क्योंकि एजोबिलिरुबिन बनता है। ओके, एजोबिलिरुबिन बनने के कारण पर्पल कलर होता है। और जो केमिकल मैंने आपको बताया वो है डाई एजोटाइज्ड सल्फानिलिक एसिड। अब ये नॉर्मली इसका प्रिंसिपल ये है कि जो अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन होता है, सॉरी सबसे पहले हम कॉन्जुगेटेड की बात करते हैं, तो कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन जो होता है वो सॉल्यूबल होता है किसमें? वाटर में। और कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन कब बनता है? जब पोस्ट हिपेटिक डैमेज हुआ हो या फिर हिपेटिक डैमेज हुआ हो, है ना, जैसे मैंने आपको यहाँ पर बताया, या तो हिपेटिक डैमेज हुआ हो तो कुछ पार्ट कॉन्जुगेटेड रहेगा, कुछ पार्ट अनकॉन्जुगेटेड रहेगा, या फिर पोस्ट हिपेटिक डैमेज हुआ हो तो कुछ पार्ट जो होगा वो सारा ही कॉन्जुगेटेड होगा। तो कॉन्जुगेटेड जो बिलिरुबिन है वो वाटर सॉल्यूबल होता है, इजीली एक्सक्रीट आउट हो जाता है यूरिन में। तो ये कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन इजीली रिएक्ट करता है आ, हमारे डाइएजोटाइज्ड सल्फानिलिक एसिड से और फटाफट मतलब विद इन अ सेकेंड जो है पर्पल कलर दे देता है। तो पर्पल कलर देने पर इसको हम कहेंगे डायरेक्ट पॉजिटिव वांडेनबर्ग रिएक्शन। लेकिन जब अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन होता है तो अनकॉन्जुगेटेड कब बनेगा? अनकॉन्जुगेटेड बनेगा in the case of pre hepatic jaundice. Okay, तो अनकॉन्जुगेटेड को सबसे पहले जब रिएक्शन कराई जाती है तो किसके साथ में? वही सो वही डाइएजोटाइज्ड सल्फानिलिक एसिड के साथ में। तो ये लगभग 30 मिनट के बाद में पर्पल कलर देता है। लेकिन इसमें एक चीज़ और डालना पड़ती है, वो है मिथेनॉल। मिथेनॉल डालेंगे तभी ये अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन जो होता है ये सॉल्युबलाइज होता है मिथेनॉल में, और सॉल्युबलाइज होने के बाद ही वांडेनबर्ग रिएक्शन देता है और इसमें इसको लगभग 30 मिनट लगते हैं। इसलिए इस अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन के पॉजिटिव आने पर इसको हम इनडायरेक्ट पॉजिटिव कहते हैं। और इनडायरेक्ट पॉजिटिव अगर आता है 30 मिनट बाद आता है तो हम कहेंगे कि ये जो है प्री हेपेटिक जॉन्डिस का रीज़न है। इसके बाद में एक होता है कभी-कभी कि भाई कॉन्जुगेटेड और अनकॉन्जुगेटेड दोनों टाइप के बिलिरुबिन सीरम में हैं। ये किस कंडीशन में होता है? ये होता है इन the condition of जब हिपेटिक जॉन्डिस होता है, तब ऐसी कंडीशन में पहले तो 30 सेकंड के अंदर लाइट पर्पल कलर आता है, फिर इसके बाद जब हम इसमें थोड़ा सा अल्कोहल मिलाते हैं या मिथेनॉल मिलाते हैं तो लगभग 30 मिनट के बाद ये जो लाइट पर्पल कलर है ये और डार्क हो जाता है। इसको हम कहते हैं बायफेजिक वांडेनबर्ग रिएक्शन। तो इससे ये पता चलता है कि इसका इम्पोर्टेंस ये है वांडेनबर्ग रिएक्शन का कि हमें ये पता चल सकता है कि कौन से टाइप का जॉन्डिस है। देखिए, अगर इनडायरेक्ट पॉजिटिव आया है तो वो हीमोलिटिक जॉन्डिस है, क्योंकि इसमें अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बनता है।
डायरेक्ट पॉजिटिव आया है तो वो ऑब्स्ट्रक्टिव जॉन्डिस है, क्योंकि इसमें सारा का सारा बिलिरुबिन कॉन्जुगेटेड होता है, वाटर सॉल्युबल होता है और 30 सेकंड में रिएक्शन दे देता है। बायफेजिक आया तो इसमें कुछ पार्ट कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का होता है, कुछ पार्ट अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का होता है और बायफेजिक में 30 सेकंड में purple colour, light purple colour आता है और फिर इसमें मिथेनॉल मिलाया जाता है तो फिर बाद में ये जो होता है 30 मिनट के बाद में डार्क पर्पल में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि हिपेटिक जॉन्डिस है। ओके, अब बिलिरुबिन की ही यूरिन में बात करें तो हमें ये पता है कि कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन वाटर सॉल्युबल होता है, तो कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन इजीली यूरिन में पास आउट हो जाता है, जबकि अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन यूरिन में पास आउट नहीं होता। तो इसीलिए जब हम जो कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन है इसका डिटेक्शन यूरिन में करते हैं तो इस टेस्ट को कहते हैं फुचेट टेस्ट या फिर गे या फिर मेलिन टेस्ट। ठीक है, फुचेट टेस्ट या फिर मेलिन टेस्ट, तो ये याद रखना है। तो आप आइडिया लगाएं कि फुचेट टेस्ट कब पॉजिटिव आएगा यूरिन में। फुचेट टेस्ट तब पॉजिटिव आएगा यूरिन में जब कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन रिलीज होगा। कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन किस टाइम रिलीज होता है? कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन जब हिपेटिक जॉन्डिस है या फिर पोस्ट हिपेटिक जॉन्डिस है। इसका मतलब ये है कि फुचेट टेस्ट नेगेटिव रहेगा in case of haemolytic jaundice में। अब बी से हमने पढ़ा अभी तक बिलिरुबिन, अब बी से बाइल साल्ट। बाइल साल्ट क्या होते हैं? बाइल साल्ट सोडियम और potassium salt of gluconate and taurocholate होते हैं। तो इसके लिए, इसके डिटेक्शन के लिए हेस टेस्ट लगाते हैं। तो जॉन्डिस के केस में बाइल साल्ट तो हीमोलिटिक जॉन्डिस में ये रिलीज़ नहीं होंगे यूरिन में, लेकिन जब हेस टेस्ट पॉजिटिव आएगा in case of obstructive jaundice and hepatic jaundice, तो इसके लिए हम हेस टेस्ट लगाते हैं। चूँकि हमें पता है कि कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन यूरिन में पास आउट हो जाता है क्योंकि वाटर सॉल्युबल होता है, तो यूरिन में जो हम टेस्ट लगाते हैं तो वो टेस्ट होता है आ, क्योंकि ये सॉल्युबलाइज फॉर्म में है, यूरिन में चला जाता है, पर यूरोबिलिनोजन जो होता है वो भी यूरिन में जाता है और यूरोबिलिनोजन पॉजिटिव होता है in case of haemolytic jaundice, यानी कि प्री हेपेटिक जॉन्डिस। तो यहाँ पर आप ये याद रखना कि यूरोबिलिनोजन जो होता है यूरिन में रिलीज़ होता है और या फिर कॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन यूरिन में रिलीज़ होता है।
तो यूरोबिलिनोजन that is positive, ये ऑब्जेक्टिव भी आता है कि यूरोबिलिनोजन निकलता है यूरिन में, that is positive in case of haemolytic jaundice. अब हम सी पर आते हैं, तो सी में पहला क्या आता है, कोलेस्ट्रॉल। तो सीरम कोलेस्ट्रॉल लेवल हम चेक करते हैं। जब भी लीवर डैमेज होगा तो लीवर क्या करता है, कोलेस्ट्रॉल बाइल के थ्रू कोलेस्ट्रॉल का आ, वो मिसेल बनाता है, ये पता है हमें। तो बाइल ऑब्स्ट्रक्शन अगर है या किसी भी टाइप का बाइल डिफेक्ट है तो जो नॉर्मल लेवल है वो डेढ़ सौ से 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर कोलेस्ट्रॉल का होता है। तो फिर कोलेस्ट्रॉल का लेवल क्या होगा, लीवर डैमेज होने के कारण या लीवर प्रॉब्लम होने के कारण चेंज हो जाएगा। लीवर डैमेज होने के कारण जो कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस है या फिर कोलेस्ट्रॉल डिग्रेडेशन नहीं होगा तो कोलेस्ट्रॉल कंसंट्रेशन बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड कंसंट्रेशन भी बढ़ेगा। तो यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग पैरामीटर्स हैं, जैसे अभी हमने बताया बिलिरुबिन कंसंट्रेशन सीरम में बढ़ता है लीवर डैमेज होने पर, इसके अलावा एल्ब्यूमिन कंसंट्रेशन घट जाता है, यूरिया अमोनिया कंसंट्रेशन बढ़ेगा, इसके बाद ड्रग्स की हाफ लाइफ बढ़ जाएगी, बाइल एसिड का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, ठीक है, प्रोथ्रोम्बिन टाइम बढ़ेगा क्योंकि जो प्रोथ्रोम जो क्लॉटिंग फैक्टर हैं वो सिंथेसाइज होते हैं लीवर से और क्लॉटिंग नहीं होगी तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम बढ़ेगा। एंजाइम एक्टिविटी जैसे एलेनिन ट्रांसएमिनेज, एस्पार्टेट ट्रांसएमिनेज और गामा ग्लूटाइल गामा ग्लूटामाइल ट्रांसपेप्टाइडेज यानी जीजीटी, इसका कंसंट्रेशन भी इन तीनों का बढ़ेगा। Now next जो निमोनिक है वो है सी। तो सी में हम बात करते हैं कोगुलेशन प्रोफाइल की। कोगुलेशन प्रोफाइल में हम सबसे पहले बात करेंगे प्रोथ्रोम्बिन टाइम की। तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम जो है जब भी लीवर डैमेज होगा तो बहुत सारे क्लॉटिंग फैक्टर हैं जो नहीं बन पाएंगे क्योंकि क्लॉटिंग फैक्टर लीवर में बनते हैं। ओके, तो जब क्लॉटिंग फैक्टर नहीं बनेंगे तो क्लॉटिंग का टाइम बढ़ जाएगा। इस बढ़े हुए टाइम को हम कहते हैं प्रोथ्रोम्बिन टाइम। तो प्रोथ्रोम्बिन टाइम भी बढ़ जाएगा। नॉर्मली जो प्रोथ्रोम्बिन टाइम है वो जो है नॉर्मल से प्रोलॉन्ग हो जाएगा। जो क्लॉटिंग फैक्टर का हाफ लाइफ होता है वो five to seventy two hours होता है। तो ये बहुत कम हाफ लाइफ है, इसलिए जब भी लीवर डैमेज होगा हम ये बता सकते हैं कि क्लॉटिंग फैक्टर अगर कम हो गए, इसका मतलब ये है कि अभी छः घंटे पहले ही लीवर डैमेज हुआ या आठ घंटे पहले ही लीवर डैमेज हुआ। तो क्लॉटिंग टाइम जो होता है वो एक क्विक एसेस देता है for the acute liver damage, है ना। और 72 आवर्स में देता है, इसलिए हम इसको क्रोनिक केस में भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर भी एक्यूट केस में या अर्ली डायग्नोसिस के लिए हम क्लॉटिंग फैक्टर का यूज़ करते हैं और इसके लिए हम जो है प्रोथ्रोम्बिन टाइम का यूज़ करते हैं। इसमें एक चीज़ और है कि बहुत सारे ऐसे क्लॉटिंग फैक्टर हैं जो विटामिन के बनाता है, जैसे फैक्टर सेकेंड, सेवन, नाइन, टेन। तो अगर विटामिन के डेफिशिएंसी होती है ना, तब भी ये फैक्टर नहीं बनते हैं, ऐसे में भी प्रोथ्रोम्बिन टाइम बढ़ जाता है। इसलिए to rule out either it is liver damage और it is due to deficiency from vitamin K, तो आप सबसे पहले विटामिन के का एस्टिमेशन कर लें कि क्या विटामिन के की डेफिशिएंसी तो नहीं हो रही। अच्छा, इसके बाद क्लॉटिंग फैक्टर में ही दूसरा एक टर्म आता है, वो है सिरुलोप्लाज्मिन। तो अब हम सिरुलोप्लाज्मिन की बात करें तो सिरुलोप्लाज्मिन मैंने आपको प्लाज्मा प्रोटीन में भी पहले डिस्कस किया है, मेरे आप वीडियो में देख सकते हैं प्लाज्मा प्रोटीन का। तो सिरुलोप्लाज्मिन एक टाइप का प्रोटीन है जो कि लीवर सिंथेसाइज करता है, और सिरुलोप्लाज्मिन एक अल्फ एक अल्फ़ा टू ग्लोबिन है जिसका मॉलिक्यूलर वेट one lakh fifty thousand होता है, और ये लगभग नाइन्टी परसेंट कॉपर के साथ बाइंडिंग करता है और टेन परसेंट जो बाइंडिंग होती है वो एल्ब्यूमिन करता है। तो कॉपर के साथ बाइंडिंग इसलिए ज़रूरी है क्योंकि कॉपर जो होता है अगर फ्री रहा तो ये बहुत सारा डैमेज करेगा बॉडी में, और इसी डैमेज को हम बोलते हैं विल्सन्स डिसीज़। तो विल्सन्स डिसीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज़ है, ये हम कॉपर मेटाबॉलिज्म में पढ़ते हैं और मैंने आपको प्लाज्मा प्रोटीन के मेरे वीडियो में भी बताया था। तो what is the Wilson disease? Wilson disease में क्या होता है? विल्सन डिसीज़ में there is a deposition of copper in the liver as well as in the lenticular nucleus of brain. तो इसीलिए हम इसको हिपेटोलेंटिकुलर डीजनरेशन कहते हैं। विल्सन्स डिसीज़ कॉपर से होने वाली डिसीज़ है और इसमें डीजनरेशन होता है लीवर का और lenti lenticular nucleus of brain का। दूसरा क्या है, ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि there is low level of ceruloplasmin, और लो लेवल ऑफ सिरुलोप्लाज्मिन कब होगा? जब लीवर डैमेज हो रहा होगा। इसके बाद कॉपर कहाँ कहाँ डिपॉजिट होता है? किडनी में डिपॉजिट होता है और डैमेज करता है। इसके अलावा इसके कारण अगर किडनी डैमेज होता है तो एमिनो एसिड्स है, ग्लूकोज है, पेप्टाइड्स है, हीमोग्लोबिन, ये भी यूरिन में रिलीज़ होने लग जाते हैं। इंटेस्टाइन में इस कॉपर का एब्जॉर्प्शन सबसे ज़्यादा होता है देन द नॉर्मल, इसीलिए विल्सन डिसीज़ होने की संभावनाएं और बढ़ जाती हैं। इसीलिए ऐसे टाइम पे सिरुलोप्लाज्मिन का होना बहुत ज़रूरी है। अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सिरुलोप्लाज्मिन जो है नहीं बन रहा इन द लीवर, ओके।
दूसरा ये है कि कॉपर का सिक्रीशन नहीं हो पा रहा है ना, कॉपर का एक्सक्रीशन नहीं हो पा रहा है और एक्सक्रीशन नहीं होने के कारण विल्सन डिसीज़ होती है। इसका ट्रीटमेंट ये है कि हम पेनिसिलामिन एक ड्रग है उसको एडमिनिस्टर करते हैं जो कि कॉपर के साथ बाइंडिंग करता है, क्योंकि गुड चिलेटिंग एजेंट है, कॉपर के साथ चिलेट कर लेता है और इसीलिए इसको हम ट्रीटमेंट में देते हैं। अब नेक्स्ट न्यूमोनिक हमारा है डी, डी यानी कि डाई। तो डाई कौन सी है यहाँ पे? डाई है ब्रोमोसल्फथेलिन। तो ब्रोमोसल्फथेलिन एक ऐसी डाई है जो कि to assess the excretory function of the liver है ना, तो असेसमेंट ऑफ एक्सक्रीटरी फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। ये लगभग फाइव मिलीग्राम पर के जी बॉडी वेट दिया जाता है और ये बाइल के थ्रू एक्सक्रीट होती है। तो दो घंटे में लगभग ये पूरी क्लियर हो जाती है, सिर्फ फाइव परसेंट बचती है। तो नॉर्मल वे में दो घंटे के अंदर अंदर, वैसे नॉर्मल वे में क्या होता है, आ, हाँ नॉर्मल वे में ये है कि 45 मिनट के अंदर भी ये लगभग फाइव परसेंट ही बचती है, बाकी एक्सक्रीट आउट हो जाती है। लेकिन फिर भी इसका असेसमेंट दो घंटे तक करते हैं। अगर इसका रिटेंशन बॉडी में होता रहे और अगर फाइव परसेंट भी जो है बचा हुआ नहीं रहे, मतलब टेन परसेंट बचे या ट्वेंटी परसेंट बचे, तो इसका मतलब ये है कि इस ये एक्सक्रीट आउट नहीं हो रही है, इसका मतलब ये है कि लीवर डैमेज हुआ है। तो डी फॉर डाई से हम इससे टेस्ट लगा सकते हैं। अब ई फॉर एंजाइम्स पे आते हैं, तो बहुत सारे एंजाइम मार्कर ऐसे हैं जिससे हम लीवर डिसीज़ या फिर लीवर डैमेज का डायग्नोसिस कर सकते हैं। तो एंजाइम्स में या तो एस जी ओ टी जिसको ए एस टी कहते हैं और एस जी पी टी यानी ए एल टी। तो normal level of A S T होता है five to forty international unit per litre और ए एल टी का होता है five to thirty five international unit per litre in the serum. तो A L T is very specific for the diagnosis of any liver disease. अगर ए एल टी बढ़ा हुआ है तो in condition of infectious hepatitis A L T बढ़ा हुआ होगा, और ए एस टी अगर बढ़ा हुआ है तो ए एस टी जो है नॉन स्पेसिफिक है, लेकिन फिर भी अल्कोहलिक लीवर डैमेज हो रहा है, सिरोसिस ऑफ लीवर है, मायोकार्डियल इन्फेक्शन है, तो इन कंडीशन में जो है ए एस टी कंसंट्रेशन बढ़ा हुआ रहता है। इसमें एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये कंसंट्रेशन लगभग वन थाउजेंड टाइम्स बढ़ा हुआ रहता है।
और यही चीज़ इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि एक या दो गुना बड़ा है तो हो गया, ये लगभग वन थाउजेंड टाइम्स बढ़ा हुआ रहता है, जो कि सिग्निफिकेंट है और जो कि इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा जो अदर एंजाइम्स हैं उसमें एक एल डी एच होता है, लैक्टेट डिहाइड्रोजनेज, ये फोर एंड फाइव, क्योंकि इसके पांच अलग अलग आइसो एंजाइम्स होते हैं, जिसमें पहला वाला तो हार्ट में मिलता है। अब इसके अलावा जो फोर एंड फाइव हैं ये लीवर में मिलते हैं, तो लीवर डैमेज होने से इसका कंसंट्रेशन बढ़ता है। और ये जो एल डी एच है ये एक नॉन स्पेसिफिक एंजाइम है, है ना, for the liver disease diagnosis. इसके अलावा एक एंजाइम है जिसको कहते हैं एल्कलाइन फॉस्फेटेज, ये मिलता है जो बिलियरी कैनिकुलाइज हैं उनकी सेल जो सेल्स हैं उसमें। तो जब भी कोलिस्टेसिस की कंडीशन बनती है तो कोलिस्टेसिस में ये एल्कलाइन फॉस्फेटेज जो होता है टेन टू ट्वेल्व टाइम्स बढ़ जाता है। तो लगभग ये टू टू थ्री टाइम्स कब बढ़ता है, जब केवल रीगर्जिटेशन ऑफ बाइल, मतलब बाइल वापस से जो है, अभी बाइल नॉर्मली कहाँ जाता है, बाइल नॉर्मली इंटेस्टाइन में जाता है, ओके, लेकिन जब बाइल वापस से रीगर्जिटेट होकर लीवर में चला जाता है तो ऐसी कंडीशन में लीवर डैमेज होता है और ये एल्कलाइन फॉस्फेट बढ़ता है टू टू थ्री टाइम्स। लेकिन जब ऑब्स्ट्रक्शन ही हो जाता है बाइल का because of cholestasis, cholestasis में क्या होता है, जो कोलेस्ट्रॉल के जो पार्टिकल्स होते हैं वो मिशेल तो बना लेते हैं लेकिन वो स्टोन में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो कोलिस्टेसिस के कारण एल्कलाइन फॉस्फेटेज बढ़ता है और कोलिस्टेसिस की कंडीशन में टेन टू ट्वेल्व टाइम्स जो है एल्कलाइन फॉस्फेट बढ़ता है। अगर हम बाइल का जो बाइल डक्ट ट्यूमर है उन कंडीशन में देखें तो लगभग ट्वेंटी टाइम्स एल्कलाइन फॉस्फेट बढ़ जाएगा। इसके अलावा अदर नॉन सिग्निफिकेंट जो एंजाइम्स हैं जैसे जीजीटी है ना, गामा ग्लूटामाइल ट्रांसएमिनेज, तो ये कंसंट्रेशन स्पेशली यूज़ किया जाता है और ये इम्पोर्टेंट भी है, ऑब्जेक्टिव भी पूछा जाता है कि अल्कोहलिक लीवर असेसमेंट किससे किया जाता है, तो अल्कोहलिक लीवर असेसमेंट किया जाता है जीजीटी से। ऐसे ही five hydroxy five five prime nucleotidase enzyme जो होता है उसमें भी कोलिस्टेसिस की कंडीशन में ये बढ़ता है। ओके, तो अब हमने बात की ई की, अब हम बात करेंगे एफ की। तो एफ में पहला आता है फेरेटिन। फेरेटिन लेवल हमेशा एनीमिया की कंडीशन में डाउन होता है और it increases in condition of the haemosiderosis and haemochromatosis. तो ये याद रखना है कि जब भी हीमोलिटिक एनीमिया वगैरह भी होगा तो फेरिटिन का कंसंट्रेशन डाउन हो जाएगा। इससे भी हम जो लीवर असेसमेंट है या लीवर फंक्शन है वो असेस कर सकते हैं। इसके बाद एक होता है अल्फ़ा फेटोप्रोटीन। तो अल्फ़ा फेटोप्रोटीन सिरोसिस की कंडीशन में बढ़ता है और कैंसर की कंडीशन में तो बहुत ज़्यादा गुना बढ़ जाता है। तो अल्फ़ा फेटोप्रोटीन का एस्टिमेशन हम करते हैं और ये जो है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट में भी इसको हम चेक करते हैं। तो अल्फ़ा फेटोप्रोटीन जो होता है ये कब मिलता है? ये अल्फ़ा फेटोप्रोटीन जो होता है बेसिकली ये मैंने आपको मैंने एक एमनियोटिक फ्लूइड और सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड के ऊपर भी एक वीडियो बनाया था, ये उसमें भी आपको मिलेगा। ये जो अल्फ़ा फेटोप्रोटीन होते हैं ये नॉर्मल होते हैं 15 to 40 microgram per ml during gestation. At 40 weeks ये less than 1 microgram per ml हो जाते हैं। और ये किस कंडीशन में होते हैं? जब न्यूरोनल जो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट होता है या मान लीजिए जो फीटस है वो डिस्ट्रेस में होता है या टर्नर सिंड्रोम होता है, तो there is elevated of alpha fetoprotein may also indicate a possible death of the fetus. Okay, तो ऐसी कंडीशन में हम जो है फेटोप्रोटीन का असेसमेंट करते हैं। और ये फेटोप्रोटीन जो होता है कैंसर के केस में, इन केस ऑफ जैसे फीटस वगैरह में कैंसर हो जाता है तो बहुत ज़्यादा गुना बढ़ जाता है, है ना। न्यूरोनल जो न्यू, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट वगैरह होता है उन कंडीशन में भी हम अल्फ़ा फेटोप्रोटीन का एस्टिमेशन करते हैं। अब जी फॉर आता है ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन जो है three two to three gram per decilitre normal होता है, but in chronic liver disease में ये बढ़ जाता है। फिर जी से ही हम गैलेक्टोज टॉलरेंस टेस्ट की बात करें तो गैलेक्टोज एक मेजर मेटाबॉलिक फंक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और मेटाबॉलिक असेसमेंट करता है लीवर का। तो गैलेक्टोज गैलेक्टोज टॉलरेंस टेस्ट में क्या होता है, गैलेक्टोज रिटेन करता है। अगर गैलेक्टोज रिटेंशन ज़्यादा हो रहा है that means liver damage हो रहा है। तो हाफ टू वन आवर के अंदर ही नॉर्मली गैलेक्टोज पूरा का पूरा यूटिलाइज हो जाना चाहिए, पर इसके बाद भी अगर ये आपको ब्लड में मिलता है तो आप मान लीजिए कि गैलेक्टोज जो होता है वो that indicate the liver damage. अब हम एच की बात करते हैं। एच में आता है जैसे एच फॉर होता है हेपेटाइटिस एंटीजन, तो जब भी हेपेटाइटिस एंटीजन डिटेक्शन होगा आप मान लें कि लीवर डैमेज हुआ है। Then हिपेटोग्लोबिन, हिपेटोग्लोबिन क्या है, ये एक्यूट फेज प्रोटीन्स होते हैं जब भी लीवर डैमेज होता है तब ये एक्यूट फेज प्रोटीन का सिंथेसिस भी लीवर में होता है, तो लीवर डैमेज की कंडीशन में हिपेटोग्लोबिन कंसंट्रेशन घट जाएगा। बाकी अदर एक्यूट कोई इन्फ्लेमेशन वगैरह है तो लीवर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता है ऐसे में, तब एक्यूट फेज प्रोटीन जो होते हैं बहुत ज़्यादा बनते हैं, तब ऐसे कंडीशन में इन्फ्लेमेशन वगैरह में इन्फेक्शन है तब ये एक्यूट फेज प्रोटीन बढ़ता है। I for बात करें इम्यूनोग्लोबिन, तो इम्यूनोग्लोबुलिन जो होते हैं वो in condition of hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, तो ऐसे वायरस के इन्फेक्शन में इम्यूनोग्लोबुलिन्स बढ़ते हैं, तो ऐसे भी हम लीवर का असेसमेंट कर सकते हैं। एक H for hippuric acid synthesis ये और बताना रह गया। हिप्यूरिक एसिड सिंथेसिस होता है लीवर में। It is mainly responsible for metabolism of xenobiotics, यानी कि responsible for detoxification function of liver. तो हिप्यूरिक एसिड जो है लीवर में प्रोड्यूस होता है और इसका डिटॉक्सिफिकेशन फंक्शन टेस्ट करने के लिए हम सिक्स ग्राम सोडियम बेंजोएट को 250 एम एल वाटर में डिज़ोल्व करते हैं और ये जो बेंजोइक एसिड होता है ये ग्लाइसिन के साथ ऑलरेडी मिक्स्ड रहता है, तो इसको ओरली दिया जाता है और जब ओरली दिया जाता है तो जस्ट एक लाइट ब्रेकफास्ट करवा दिया जाता है। लाइट ब्रेकफास्ट करवाने के उस समय जो है ब्लेडर को एम्प्टी कर दिया जाता है। फिर चार घंटे के बाद में हम ब्लेडर का कलेक्शन लेते हैं, यूरिन कलेक्शन लेते हैं और ये चेक करते हैं कि अब सोडियम बेंजोएट कितना है। सपोज़ अगर सोडियम बेंजोएट सिक्स ग्राम तक आ रहा है, that means seven point five gram तक हिप्यूरिक एसिड सिंथेसिस हुआ होगा। तो एक हेल्दी पर्सन में लगभग sixty percent of sodium benzoate यानी कि four point five gram of hippuric acid जो होता है वो रिलीज़ हो जाता है इन चार घंटों में। लेकिन अगर इन चार घंटों में sixty percent sodium benzoate release नहीं हुआ, that means it indicate liver damage and there is a reduction in the hippuric acid excretion. Okay, अब इसके बाद मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि Liver Function Test क्यों करते हैं। तो हम इसमें ये लिख सकते हैं कि functions of liver, functions of liver क्या-क्या होते हैं। लीवर का पहला फंक्शन होता है एक्सक्रीशन करना। तो लीवर जो होता है डिफरेंट टाइप के बाइल पिगमेंट्स है, बाइल साल्ट है, है ना। हम जो एक डाई दे रहे हैं ब्रोमोसल्फथेलिन, तो इसका एक्सक्रीशन करता है। दूसरा लीवर का फंक्शन है सीरम एंजाइम प्रोड्यूस करना। तो हम ये सीरम एंजाइम्स जैसे five nucleotidase, gamma glutamyl transferase, A L T, S T, इनसे हम डिटेक्शन कर सकते हैं। लीवर का तीसरा फंक्शन है मेटाबॉलिक कैपेसिटी चेक करना। तो मेटाबॉलिक एक्टिविटी क्या है इनकी लीवर की, जैसे galactose tolerance test, antipyrine clearance या जैसे अभी तो गैलेक्टोज टॉलरेंस टेस्ट ही सफिशिएंट है। नेक्स्ट है लीवर का फंक्शन कि वो सिंथेटिक फंक्शन है, बहुत सारी चीज़ें सिंथेसाइज करता है। तो जैसे क्लॉटिंग फैक्टर सिंथेसाइज करता है, तो इसलिए प्रोथ्रोम्बिन टाइम और सीरम एल्ब्यूमिन है ना, ये सिंथेसाइज करता है। इसके बाद लीवर का नेक्स्ट फंक्शन है डिटॉक्सिफिकेशन। तो यहाँ हम इससे असेसमेंट करते हैं with the help of hippuric acid synthesis. तो ये लीवर के फंक्शंस हैं। इसके बाद एक फंक्शन लीवर का और है जो इसमें नहीं लिखा है, और वो है स्टोरेज। लीवर बहुत सारे जो विटामिन इसका स्टोर करता है, जैसे vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin B twelve. Liver जो है आयरन को भी स्टोर करता है, ग्लाइकोजन स्टोर करता है। नाउ नेक्स्ट टॉपिक आता है इंडिकेशन ऑफ LFT। हम LFT करते क्यों हैं, किन किन कंडीशन में करते हैं? तो हम LFT करते हैं to differentiate jaundice in condition of cirrhosis of liver, in condition of alcoholic liver disease, in condition of chronic liver disease, in condition of metastasis यानी कि कोई ट्यूमर भी होगा तो उसके डिटेक्शन के लिए, टॉक्सिन इन द लीवर अगर कोई टॉक्सिन है तो इसके लिए। नेक्स्ट टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ LFT। तो LFT को दो भागों में बांटा गया है। पहला जो इसके टेस्ट हैं जो बायोकेमिकल पैरामीटर पे बेस्ड हैं, तो और जो दूसरे ऐसे टेस्ट हैं जो क्लिनिकल डिसफंक्शन के ऊपर बेस्ड हैं। तो बायोकेमिकल पैरामीटर्स पे बेस्ड जो हैं, test based on excretory function, तो bilirubin, bile pigment, bile salt है ना, urine, bile salt in the urine और urobilinogen in the urine. Biochemical में दूसरा आता है एंजाइम मार्कर्स, तीसरा आता है मेटाबॉलिक फंक्शंस जैसे कि ग्लाइकोजन टॉलरेंस टेस्ट वगैरह, फिर सिंथेटिक फंक्शन जैसे total protein, albumin, globulin ratio, फिर स्पेशल टेस्ट कुछ होते हैं जैसे फेरेटिन है, अल्फ़ा वन एंटीट्रिप्सिन है, अल्फ़ा फेटोप्रोटीन है। इसके बाद जो क्लिनिकल डिसफंक्शंस हैं, क्लासिफिकेशन का सेकंड पॉइंट वो है क्लिनिकल डिसफंक्शन जैसे लीवर डिसफंक्शन। लीवर डिसफंक्शन में आते हैं bilirubin, bile pigment, bile salt, urobilinogen, AG ratio और एंजाइमेटिक मार्कर। ये भी क्लिनिकली मतलब ये दो हैं जो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस रखते हैं, जैसे marker of hepatocellular injury and marker of cholestasis. तो this is all about the liver function test. I think you can you understood the topic well. Hope you are enjoying this topic. Thanks for watching.